अब लोग देख पा रहे हैं यहां पर जो कुछ बॉड लिये हुए कुछ लोग है तेल की मार भाजबा सरकार जनता देखो मोदी का खेल 90 पार कर दिया तेल बहुत हुई महंगाई की मार अब जाओ भाजबा सरकार पेट्रोल डीजल पर मुल्ले वृदी वापिस लो वापिस कॉंग्रस का परदर्शन किया जा रहा है क्या कुछ कहना है आज कॉंग्रस का परदर्शन वर्तमान की जो केंदर सरकार है इसकी जन विरोधी नीतियों के खिलाब है महंगाई चरम पर है जब कॉंग्रस ने केंदर की सरकार छोड़ी थी जब डीजल का बाहुत्रे 50 रुप अपने साथ साल में 32 लीटर डीजल का बाओ बढ़ा दिया और 27 रफे के गरीब पेट्रोल का बाओ बढ़ा दिया जिससे चोतर फैमेंग आई कि मार से लोगों का जीना अस्क्वस्त हो गया क्योंकि पेट्रोल और डीजल एक असी चीज है इसका गरीब मद्यम सब लोग इसका परियोग करते हैं वो यह हमारा युवा साती पांसा जारगी नोचरी कर रहे हैं वो भी पेट्रोल डलवाता है तो चार जारते का उसका वही खर्चा है और सब्जियों में फुरूट में र देश में मुख्य फक्सी पाली है तो कॉंग्रस के सभी कालिया करता सभी नेता आज यहां दर्णा दे रहे हैं कि मुरी सरकार से हमारी मांग है कि यह वर्तमान सरकार हर मोर्चे पर फैले और आप पेट्रोल और डीजल के बाओ अपनी जो एकसाइस दूती आपने बढ़ा अचिए और घजब की बात यह है वर्तमान सरकार की जो कम नीती है वो को पुचलने की जो नीती है वो साइध जनता नहीं जाने ही जब अंतरराश्टी में पेट्रोल वीजल का बहुकम होता है तब बहुत मैं सरकार कभी बहुकम नी करने जोंगा जितना कम होता है उतनी एक इसे सरगार हाँ वैंदुनिया कें वोक कंतर की चेति participar को कुछलने वाइं सरकार है यह सरकार किसी की सुनती नहецтом थी सबस्क्त करती तो उसकी बार assure परन्तु वर्तमान सरकारी जो भी इंडिया है कि देश की जंता, देश का किसान, देश का युवा, वपारी, कोई भी वरत, कितना भी बड़ा अंदॉलन कर ले, मिनों ने कसम खार रखी है कि किसी भी सूरत में हमने जंता की समझ्याओं बाल नहीं करना। इसका जीता जाता सबूत है किसान अंदॉलन, दोस्तो चप्टीस दिन से, पर देश के किसान, देश के किसान लगाता अंदॉलन पे हैं, जो इस देश कांदाता है, जो खेती बाड़ी के निरबर है ये देश, लेकिन उनकी भी सुनाई निकर रहे, ये बहुत बड़ा जीता जाकता हुदार्ण है, लेकिन अगर जरने परदर्शन इस सरकार के खिलाब नहीं हुए, तो भारत के लोगतंतर को खत्रा है, ये मैं साब सब्दों में आपके चालेज के माद, हमसे पूरे देश की जनता हो कहना चाहता हूँ, ये जितना भी प्रक्सी दल है, जितना समाद हम सबने वर्तमान सरकार के खिलाब सडकों पर आना पड़ेगा, नहीं तो ये सरकार लोगतंतर खतम करने की त्यारी है, ये चाहिना की तरज पे देश में सासन परणाली लेना चाहती है, एक दल ये परणाली हो और इस देश का राष्ट्रपती जब तक जिये, जब तक आपको क्या लगता है, जो पंचायद एलेक्शन का कारेकाल पूरा हो चुका है, लेकिन फिर भी जडरी चल रही है, लोगों के अंदर लोगों के पास हम जाते हैं, लोग ये वजाते हैं, किसान अंदोलन की वज़े से जो पंचायद चुनाओ है, जो जिला परिशत के अब्लोक्स में थीगे, सारे चुनाओ टाल दिये गए हैं देखे, इसमें सरकार की नियत साबनी है, सरकार परदेश के लोगों को बार-बार घुम्रा करती है, वोई भी सपश्क नीती, सपश्क श्कीदी, वर्तमार परदेश सरकार, अर्याना की जंता को नई जरी पंचायद चुनाओ को लेकर, मैं आपको बताओं, अभी भी सरकार जिल्या परिसेद के वार्डों का ड्रा कर रही है, कल भी है, कल ड्राहा करके, लेकिन अभी पंचायद चुनाओ को लेकर, मांगनी हाई कोर्ट में विचारा दिन मामला है, इसकी त्रही सगस्त लगी हुई है, सरकार लोगों को गुमरा करती है, सपश्क नीती नहीं बताती अब इक वर्ट में मामला है और हमारे किसान अंदोलन भी है अब यह चाहते हैं जो चुने वे जन परती नहीं है अम एले हैं यह जाते हैं तो उनको जंता के बारी विरोध का सामना करना पड़ता है यह सरकार जान पूज के हर काम में देरी कर रही है अन्यमाच सर आप से बात चाहिए यह सरकार है मेरा निवेदन सारी जंता से है यह कोई सत्ता की लड़ाई नहीं है कि कोंग्रेस काल्टी को बचाने की और देश में लोकतंतर को बचाने की लड़ाई लड़ी है और इसमें हर देश के व्यक्ति को हर राजमीतिक दल को हर समाश संस्ता को हाग के देश को बचाना है